नमस्कार दोस्तों, पहाड़ी आयुर्वेदिक में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने एक बहुत ही चमत्कारी जड़ी बूटी का पौधा लेकर आया हूँ, जिसे जंगली पुदीना के नाम से जाना जाता है। ऐसे तो आप खेतों में लगने वाले, उगने वाले पुदीना को बाज़ारों में बिकते हुए देखे हैं और आप कई मर्तबा पुदीना को लाकर खाए भी होंगे, चटनी बनाकर भी सेवन किया जाता है, सलाद में भी मिलाया जाता है। लेकिन क्या दोस्तों आपने कभी जंगली पुदीना का दर्शन किया है, देखा है? अगर आप लोग जंगली पुदीना को नहीं देखे हैं तो आज मैं आपको जंगली पुदीना दिखा रहा हूँ। और हाँ दोस्तों, इसे महकौआ नाम से भी जाना जाता है। जिस तरह से पुदीना के अंदर ज़बरदस्त खुशबू होती है, उसी तरीके से इस महकौआ, इस जंगली पुदीना के अंदर भी ज़बरदस्त खुशबू होती है। इसके खुशबू से मच्छर इस पौधे के करीब नहीं आते हैं, इसलिए ग्रामीण क्षेत्र में इसे गंधुआ भी बोलते हैं, यानी गंधुआ, महकौआ, इस तरह से लोग इसके नाम को जानते हैं। दोस्तों, यह पौधा करीबन एक मीटर ऊंचा होता है, यानी तीन फुट तक। इसमें फूल दो तरह के होते हैं, यानी इसके दो प्रजाति हैं। एक सफ़ेद फूल वाला होता है और दूसरा नीला बैगनी फूल वाला। तो दोस्तों, देख लीजिए, पहचान लीजिए इस महकौआ को, जंगली पुदीना को। और इसके पत्ते पुदीना के पत्तों के ही डिजाइन में होते हैं, लेकिन पुदीना के पत्तों से बड़े बड़े पत्ते होते हैं, करीबन एक डेढ़ इंच, दो इंच तक के पत्ते होते हैं। तो आज मैं इसी जंगली पुदीने के फायदे के बारे में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं आप इस जंगली पुदीना को पहचान चुके होंगे। और हाँ दोस्तों, यह ठंडी के दिनों में खेत खरियान पे, मेड़ पे, बाग बगीचों के किनारे अधिकतर आपको देखने के लिए मिल जाएगा। तो चलो दोस्तों, अब इसके फ़ायदों के बारे में भी फटाफट जानकारी हासिल करें कि यह जंगली पुदीना हमारे शरीर के लिए कितना फ़ायदेमंद है, किन किन रोगों पे यह काम करता है। तो दोस्तों, जाहिर सी बात है कि यह पुदीना की प्रजाति है, लेकिन जंगलों में होता है, इसलिए इसे एक मेडिसिन प्लांट समझते हैं, दवा के रूप में इस्तेमाल करते हैं, लेकिन सलाद में नहीं खाया जाता है। और जो हमारा घरेलू पुदीना है, खेत में उगने वाला, उसे तो हम खाते ही खाते हैं। तो दोस्तों, इस जंगली पुदीना को आप किसी भी प्रकार घाव हो, फोड़े फुंसी हो, इसके पत्तों को पीस कर फोड़े फुंसी के ऊपर लगाते हैं तो वह फोड़ा फुंसी ठीक हो जाता है।
दोस्तों किसी किसी के चेहरे में पिंपल्स है, दाने फोड़े फुंसी हैं तो उसमें भी आप इस महकौआ जंगली पुदीना के पत्तों का पेस्ट बनाकर अगर लगाते हैं तो फ़ायदा होगा। तो दोस्तों, एक तरह से ये जंगली पुदीना एंटीबायोटिक, एंटीबैक्टीरियल गुणों से भरा हुआ है। दोस्तों, अगर किसी के सर में हमेशा दर्द होता हो तो इस जंगली पुदीना के पत्तों को रगड़ कर अगर नाक द्वारा श्वासन लेते हैं, खींचते हैं तो सर का दर्द तुरंत के तुरंत उतर जाता है। और अगर इसके पत्तों को पीसकर रस निकालकर माथे पे लगाते हैं तो भी सर का दर्द दूर हो जाता है। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों, यह भी एक बहुत अच्छा जड़ी बूटी का पौधा है। इसका इस्तेमाल कीजिए, उपयोग कीजिए और अपने बीमारियों से छुटकारा पाइए। तो चलो दोस्तों, इस महत्वपूर्ण जानकारी को हम यहीं समाप्त करते हैं। अगर हमारी जानकारी लाभदायक हो, फायदेमंद हो तो हमारे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, पहाड़ी आयुर्वेदिक।